नमस्कार, राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए संचालित हिंदी के 500 प्रश्नों की इस बृहद श्रृंखला में मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम लोगों की यह चौदहवीं कक्षा होगी और इसके माध्यम से हम लोग अति संभावित प्रश्नों की संपूर्ण व्याख्या के साथ इस प्रश्नावली श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे। चलिए शुरू करते हैं।
क्या आप राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए तैयारी कर रहे हैं? तो जुड़िए हमारे 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। इस क्रैश कोर्स का उद्देश्य छात्रों को घर बैठे राजस्व लेखपाल परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करवाना है। वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और टेस्ट सीरीज के माध्यम से लेखपाल के पूरे पाठ्यक्रम को पढ़ाना और अभ्यास कराना ही हमारा लक्ष्य है, जिसमें आपको मिलेंगे राजस्व लेखपाल के संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करने के लिए अनुभवी शिक्षकों द्वारा वीडियो लेक्चर्स। साथ ही मिलेगा वीडियो लेक्चर्स में पढ़ाए गए टॉपिक्स का टॉपिक वाइज नोट्स पीडीएफ में। वीडियो लेक्चर्स ज्वाइन करने वाले छात्रों को फ्री टेस्ट सीरीज, जिसमें कि 10 ऑनलाइन टेस्ट और उनकी व्याख्यात्मक हल वाली पीडीएफ होगी, दी जाएगी। ध्यान दें, यह टेस्ट सीरीज परीक्षा से एक से डेढ़ माह पूर्व शुरू होगी। 10 मई से ऑनलाइन वीडियो क्लासेस स्टार्ट होंगी तथा शुरुआती दिनों में आपको दो वीडियो क्लासेस दी जाएंगी, जिसकी संख्या धीरे-धीरे बढ़ाई जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में किसी भी एक विषय के टॉपिक के पूरा होते ही उस टॉपिक की पीडीएफ रिवीजन करने के लिए दी जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में आपके प्रश्नों एवं डाउट्स का निराकरण संबंधित शिक्षक द्वारा एक ही वीडियो में अलग से वीडियो बनाकर किया जाएगा। जिन आशंकाओं का निवारण व्यक्तिगत रूप से किया जा सकता है, उनके लिए व्यक्तिगत मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। सभी वीडियो लेक्चर्स पहले से ही रिकॉर्डेड होंगे तथा लाइव क्लास नहीं होगी, जिससे छात्र अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय वीडियो लेक्चर्स को देख सकेंगे। वीडियो लेक्चर्स एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से आपको दिए जाएंगे तथा वीडियो को ऐप में ही डाउनलोड कर कितनी भी बार देखने की सुविधा मिलेगी। करंट अफेयर से संबंधित वीडियो परीक्षा की निर्धारित तिथि से 20 दिन पहले दिए जाएंगे। यदि परीक्षा के पाठ्यक्रम में कोई बदलाव आता है तो हम उस बदलाव के अनुसार कोर्स को भी अपडेट करेंगे। ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी भी है। तो जुड़िए हमारे राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। अधिक जानकारी के लिए nine five zero six seven four two five four six पर लेखपाल लिखकर व्हाट्सएप करें या कॉल करें।
325 प्रश्न के बाद 326वां प्रश्न हमारा यह है कि उत्तर प्रदेश के ललितपुर, हमीरपुर, झांसी तथा महोबा जिलों में क्या समानता है। तो जब भी इस समानता की बात आएगी तो यहाँ भौगोलिक दृष्टिकोण से तो बात हो नहीं रही है, यहाँ बात किसकी हो रही है, चूंकि भाषा की बात है तो यहाँ जब भी बात आएगी तो भाषाई का ही, भाषाई ज्ञान की ही बात आएगी, भाषाई समानता की बात आएगी। तो अब हमें यह जानना जरूरी है कि यहाँ पर कौन सी बोली बोली जाती है। यहाँ भोज, भोजपुरी का प्रभुत्व है, बुंदेली का, अवधी का या ब्रजबोली का? थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लें। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो समानता पाई जाती है वो बुंदेली बोली का प्रभुत्व है और यह इलाका बुंदेलखंड में आता है। तो इससे एक चीज़ हमें यह भी समझ में आती है कि बुंदेली का प्रसार, बुंदेली बोली का प्रसार इन क्षेत्रों में है। लेकिन अब एक प्रश्न भी उठता है जो बुंदेली बोली के लिए हमारे मन में एक जिज्ञासा पैदा करता है, उसको हम लोग समझ लें। तो बुंदेली बोली राजपूतों के कारण मध्य प्रदेश तथा उत्तर प्रदेश की सीमा के झांसी, छतरपुर, सागर आदि तथा आसपास के भागों को जो बुंदेलखंड कहते हैं, वहीं की बोली बुंदेली या बुंदेलखंडी है। ठीक, और इसका जो क्षेत्र है वो क्या है? झांसी, जालौन, हमीरपुर, ग्वालियर, भोपाल, ओरछा, सागर, नरसिंहपुर, सिवानी, होशंगाबाद तथा आसपास के क्षेत्र हैं। अब थोड़ा सा बुंदेली के इसके विकास क्रम की बात कर लें तो बुंदेली का जो विकास है ये शौरसेनी अपभ्रंश से हुआ है। बुंदेली में लोक साहित्य काफ़ी है और इसमें ईसुरी, ईसुरी के फाग बड़े प्रसिद्ध होते हैं और इसी भाषा में लिखा आल्हाखंड, जिसे हिंदी साहित्य में भी स्थान है, यह लोक गाथा है। आल्हाखंड काफ़ी चर्चित साहित्य है और मूलतः बुंदेली की एक बोली है जो बना बनाफरी, उसी में आल्हाखंड लिखा गया है। काफ़ी वीर रस से ओतप्रोत यह कविता आल्हाखंड, यह साहित्य है, बड़ा मज़ेदार साहित्य है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। सामान्यतः शब्द के कितने प्रकार होते हैं? यहाँ जब सामान्यतः शब्द के प्रकार पूछा जाता है तो निश्चित रूप से इसमें विभिन्न आधारों की बात नहीं करता, यहाँ केवल यह जानना चाहता है कि आप सार्थक और निरर्थक शब्द के बारे में जानते हैं कि नहीं जानते। तो यहाँ अर्थ के आधार पर जब हम बात करेंगे तो हमारा उत्तर ए सही होगा, यानी कि दो भेद होते हैं, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्न में बताइए कि किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है। अब देखिए, द्वित्व व्यंजन एक शब्द यहां पर जो आया है इसको हम लोग समझ लें। एक ही व्यंजन की दो बार आवृत्ति हो, जैसे क हो गया और ये क हो गया, तो ये द्वित्व व्यंजन नहीं होगा, ये क की आवृत्ति होगी। द्वित्व व्यंजन कब होगा? जब ये प्रथम व्यंजन स्वर रहित हो, यानी इसमें हलंत लगा हो। अब जैसे ही इसमें स्वर निकाल देंगे तो ये क्या हो जाएगा? क हलंत क, ये ये पूर्ण होगा। अब यहां पर यह द्वित्व व्यंजन हो गया, इसका दोहराव हो रहा है। तो ये द्वित्व व्यंजन को हम लोग समझ लिए। तो अब देख लेते हैं कि ये इस तरीके का उदाहरण हमें कहाँ मिलता है, यानी कि आधा क और पूरा क, ये उदाहरण हमें कहाँ मिलता है? ये उदाहरण हमें सी में मिलता है। अतः ऑप्शन सी हमारा दिल्ली सही है। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, निम्नांकित में से नवीन विकसित ध्वनियां कौन सी? अब देखिए यहां पर बड़ा मजेदार प्रश्न है, ऑप्शन आप लोग देख लीजिए। मैं भरपूर समय इस प्रश्न पे आपको देना चाहता हूं कि आप इसका सही उत्तर दें।
चलिए, मैं मैं एकदम निश्चिंत हूं, आपके उत्तर की प्रतीक्षा में मैं हूं। देखिए, इसका उत्तर देने से पहले हम लोग ये जान लें, क्योंकि आपको ये लग रहा होगा कि ये जो शब्द हैं ये ये स्वर हो गए और ये स्पर्शी व्यंजन है इसका, या ये मतलब ये तो हमारे हिंदी वर्णमाला के ही वर्ण है। लेकिन थोड़ा सा सूक्ष्मता से जांच करिए तो यहां पर जो एक शब्द लिखा है ख और ग, क्या इन दोनों में और इन दोनों में कोई अंतर है? एक छोटा सा अंतर है, और वो अंतर है कि इसके नीचे काफ नहीं लगा है और वहां पर काफ लगा हुआ है। अब बात हम लोग करते हैं कि हिंदी जो है पूर्णतः वैज्ञानिक भाषा होने के कारण कई दूसरी भाषाओं के भी शब्दों को या दूसरी भाषाओं के भी वर्णों को इसने ग्रहण किया। जैसे एक छोटा सा उदाहरण समझिए कि हम लोग ये कॉलेज लिखते हैं, कॉलेज लिखते हैं या डॉक्टर लिखते हैं, तो हम लोग जब भी ऐसे लिखते हैं तो यह शुद्ध रूप में नहीं होता। शुद्ध रूप में नहीं होता तो यहाँ क्या कहते हैं हम लोग, इसको ऐसे कर देते हैं, लेकिन इस पर बिंदी नहीं होती। तो इन शब्दों को जब हम लोग इनका उच्चारण करते हैं तो कहते हैं डॉक्टर या कॉलेज, लिखते सी ओ है या डी ओ, हम ये इस तरीके से लिखते हैं। और यहाँ पर हम इसको स्पष्ट करने के लिए एक अर्धचंद्राकार यहाँ बनाते हैं जो बिंदी रहित तो होता है। तो इन शब्दों को हम लोग आगत के रूप में समझते हैं कि ये आगत वर्ण है या आगत शब्द है। इसी तरह से ये ख और ग हमारी मूल भाषा के तो है नहीं, हिंदी के तो है नहीं, ये दूसरी भाषाओं से लिए गए हैं। और दूसरी भाषाओं से जब लिए गए तो यहाँ पर काफ लगा हुआ है और इनका उच्चारण भी एक विशिष्ट तरीके से होता है, ख ग, तो इस तरीके से इनका उच्चारण भी होता है। हालांकि ये हमारे हिंदी वर्णमाला के अंग नहीं हैं, लेकिन हमारी हिंदी भाषा में इन ध्वनियों का विकास हुआ है और इन ध्वनियों का स्थान निश्चित है, क्योंकि ये अन्य भाषाओं के शब्दों में ये शामिल होते हैं और चूंकि अन्य भाषाओं के शब्दों से भी हमारी हिंदी समृद्ध होती है, निरंतर होती है। तो अब थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जानते हैं कि देखिए, ख और ग नवीन विकसित ध्वनियां हैं और इसके पीछे हम लोग ये जान लें कि ये किसके मूल रूप से ये किसके ये हैं। तो अरबी फारसी के कुछ शब्दों का सटीक उच्चारण करने के लिए हिंदी में पांच नई ध्वनियां अपनाई गई। कौन कौन सी? क के साथ काफ लगा, ख के साथ काफ लगा, ग के साथ काफ लगा, ज के साथ, तो इनका उच्चारण ख करते हैं ख, ग, ज, और यहाँ इसका उच्चारण हम करते हैं तो साधारण फ फ की तरह उच्चारण नहीं करते। जब हम फ बोलते हैं तो ये ओष्ठ की तरह होता है फ, दोनों ओष्ठ आपस में ये मिलते हैं, लेकिन जब इसका उच्चारण हम करते हैं, उच्चारण हमारी तरह आप करिएगा, थोड़ा सा कंसंट्रेट होकर के आप ध्यान देंगे, फ। तो यहाँ क्या होता है, फ जैसे ही हम करते हैं तो ये फ और फ दोनों में एक अंतर होता है। तो ये जो पांच नई ध्वनियां हैं ये कहाँ से आई हैं? अरबी फारसी के कुछ शब्दों से ये हमारी हिंदी ने इनके सटीक उच्चारण के लिए इन ध्वनियों को अपनाया है। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लंबा है उदर जिसका, यानी श्री गणेश लंबोदर, यह कौन सा समास है? अब देखिए, लंबा है उदर जिसका, ये दोनों पद मिल करके, लंबा है उदर जिसका, ये दोनों पद मिल करके एक तीसरे पद की तरफ संकेत करते हैं, तीसरे पद की तरफ इशारा करते हैं। यहां पर जैसे ही दो पद, दो सम, दोनों सम, मतलब समस्त पद मिल करके जो समास के पूर्व पद और उत्तर पद, ये दोनों पद में कोई प्रधान न हो और दोनों पद मिल करके किसी तीसरे पद की तरफ इशारा करें तो क्या होगा, वहां पे कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास इसी को कहते हैं। ठीक, तो यहाँ पर अब लंबा है उधर जिसका, यानी श्री गणेश, तो ये जैसे ही ये परिभाषा आएगी तो इस परिभाषा के आधार पर ये उदाहरण कहाँ सटीक बैठ रहा है, तो हमारा ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन डी, यानी कि बहुव्रीहि समास। ऐसे ही गजानन, गज का आनन है जिसका गणेश, तीन नेत्र हैं जिसके अर्थात शिव, वीणा है जिसके हाथ अर्थात सरस्वती, मृत्यु को जीतने वाला अर्थात शिव, ये किसमें आ जाएंगे? बहुव्रीहि समास में आ जाएंगे। अब इसी के साथ अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? किस रस का स्थायी भाव है जुगुप्सा? अब चूंकि विभत्स, करुण, वीर और रौद्र की हम लोग बात करते हैं तो जुगुप्सा जो है विभत्स रस का स्थायी भाव है। विभत्स रस क्या है? तो विभत्स रस के बारे में हम लोग ये जान लें कि इस रस की स्थिति दुखात्मक रसों में मानी जाती है। बड़ा विभत्स दृश्य कैसे होता है? तो जब तक घृणित वस्तुओं, घृणित चीजों या घृणित व्यक्ति को देखकर या उसके संबंध में विचार करके या उसके संबंध में सुन करके मन जो है म्लान होता है या मन में जो भाव उत्पन्न होता है वो घृणा का भाव उत्पन्न होता है, वो विभत्स स्वरूप का एक दर्शन कराता है हमें। हमारे मनोभाव जो है वो विभत्स रूप की तरफ एक विभत्स हो जाता है, मतलब बड़ी ग्लानि टाइप की होने लगती है। जैसे गिद्ध, अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है, मैं पढ़ता हूं, गिद्ध जांघ कह खोदी खोदी के मांस उचारत, यानी कि गिद्ध जांघ को खोद खोद करके मांस उचार रहे हैं, और श्वान यानी कुत्ता अंगुरिन काट काट के खान विचारत, और श्वान क्या कर रहे हैं, अंगुलियों को काट काट करके खा रहे हैं। तो ये दृश्य यदि इस पद को, इस पद्य को, इस काव्य को थोड़ा सा और आगे बढ़ाया जाए तो वो पूरा का पूरा दृश्य हमारे सामने उपस्थित हो जाएगा। हमारा जो मनोगत भाव है वो इस पद्य के साथ ही जैसे ही आगे बढ़ेगा तो हमारा मन जो है एक थोड़ा सा अलग हो जाता है, अलग तरीके का वो हो जाता है, खिन्न हो जाता है। तो जुगुप्सा रस स्थायी भाव किसका है? विभत्स रस का। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। समझ शब्द के साथ कौन सा उपसर्ग सही लगता है? तो उपसर्ग लगा करके देख लिया जाए, सही उत्तर हमारा ना होगा ए। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे कि अदब शब्द के साथ कौन सा उपसर्ग सही लग, सही लगता है। यहां भी वही हम लोग टेक्निक अपनाएंगे, उपसर्ग को जोड़ करके देख लिया जाए तो ऑप्शन हमारा बी सही होगा, क्योंकि अदब के साथ बेअदब, बे उपसर्ग लगाएंगे हमारा बेअदब हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। तो उससे पहले चूंकि अदब शब्द जो है वो उर्दू एवं फारसी के हैं, तो जैसे संस्कृत में 22 उपसर्ग हैं, हिंदी में भी कई उपसर्ग आते हैं। अब चूंकि उर्दू और फारसी के कई शब्दों का प्रयोग हमारी हिंदी में होता है तो उर्दू और फारसी के उपसर्गों के बारे में भी हमें जानना चाहिए। तो 14 उपसर्ग हैं उर्दू और फारसी के, कुछ उपसर्गों की हम लोग चर्चा करेंगे। जैसे दर उपसर्ग, दर का अर्थ किसमें होता है? में या मध्य में। कम उपसर्ग, कम का अर्थ थोड़ा, हीन या अल्प के संदर्भ में होता है। ला उपसर्ग का अर्थ नहीं या रहित के संदर्भ में होता है। इसी तरह से आगे बढ़ते हैं, ब उपसर्ग का जो अर्थ होता है यह के साथ और या अनुसार, इन अर्थों में होता है। बे उपसर्ग का अर्थ होता है बिना। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसीलिए मैं किनारे हूं कि आप इन इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो को रोक करके आप इसको नोट कर सकते हैं। बा उपसर्ग, बा का अर्थ होता है साथ में या सहित। बद उपसर्ग का अर्थ होता है बुरा या हीनता, इस, इस संदर्भ में बद उपसर्ग का प्रयोग करते हैं हम लोग। आगे बढ़ते हैं, ना उपसर्ग का अर्थ अभाव से लिया जाता है और गैर उपसर्ग का संदर्भ जो है भिन्न या निषेधात्मक तरीके से। हम उपसर्ग का जो होता है यह दर का अर्थ होता है यानी आपस में समान, साथ या साथ वाला। हर उपसर्ग इसका होता है सब या प्रत्येक। आगे हम लोग बढ़ते हैं, खुश उपसर्ग अच्छा से इसका संदर्भ लिया जाता है, जैसे खुशबू, खुशनसीब, खुशमिजाज। सर उपसर्ग ये मुख्य होता है, जैसे सरताज, सरदार, सरपंच। तो इसका जो प्रयोग हम लोग करते हैं, इस उपसर्ग से जो शब्द का निर्माण होता है, शब्द बनाते हैं, उसका संदर्भ मुख्य रूप से मुख्य होता है। अल उपसर्ग, अल का होता है अलमस्त, निश्चिंत या अंतिम। ठीक, अब इसी तरीके से हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से गाय का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो गाय का पर्यायवाची शब्द कौन नहीं है?
गौ, केरल, धेनु, लेकिन ये अंबु जो है ये पानी का, पानी का यह पर्यायवाची है। अतः हमारा ऑप्शन ए सही होगा कि अंबु गाय का पर्यायवाची नहीं है। लेकिन कुछ और पर्यायवाची शब्द हमें जानने चाहिए जो आपके सामने ये प्रस्तुत है, आपको समर्पित है। और गाय की, गाय के अन्य पर्यायवाची के बारे में हम लोग जान लें। तीन पर्यायवाची तो वही हम लोग देखें, कुछ अन्य पर्यायवाची है उसके बारे में भी हम लोग जान लें। आगे हम लोग बढ़ते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव, रसों का राजा, प्रथम रस, रसराज। भरत मुनि ने कहा इसको रसराज, और इसका स्थायी भाव रति है। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। गाय फल खा रही है, इस वाक्य में गाय पद का परिचय दीजिए। प्रश्न है कि गाय फल खा रही है, गाय पद का परिचय दीजिए। तो अब सीधी सी बात है कि गाय, सबसे पहले तो ये हम लोग जान लें कि कौन सी संज्ञा है। तो गाय बेसिकली जातिवाचक संज्ञा है। तो अब जैसे ही संज्ञा को हम लोग पहचानने की कोशिश करेंगे हमें बाकी चीजें मिल जाएंगी। तो जातिवाचक संज्ञा केवल एक जगह लिखा हुआ है, अर्थात ये तीनों ऑप्शन हमारे गलत हैं और डी आ गया हमारा, हमारे पास एक ऑप्शन बचा डी, क्योंकि गाय जातिवाचक संज्ञा है। वचन कौन सा, एक वचन, लिंग स्त्रीलिंग, कर्ता कारक, और खा रही है क्रिया, क्रिया का कर्ता है ये खा रही है। इस आधार पर हम देखते हैं कि हमारा उत्तर डी सही है। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। घन जैसा श्याम, घन श्याम, यह कौन सा समास है? घन जैसा श्याम, घन श्याम, यानी कि ये जैसा जो शब्द लगा है वो श्याम और घन दोनों की तुलना यानी कि समानता का भाव स्पष्ट कर रहा है। तो जैसे ही समानता का भाव स्पष्ट करे या तुलना करते हुए समानता का भाव स्पष्ट करे तो वो कौन सा समास होता है? कर्मधारय समास होता है। कर्मधारय समास के बारे में हम लोग ये जानते हैं कि इसका उत्तर पद प्रधान होता है और इस पद में और इस समास में जो पद विशेषण, विशेष्य और उपमेय उपमान से निकल करके बनते हैं उसे हम लोग कर्मधारय समास कहते हैं। जैसे उदाहरण देख लें, चरण कमल, चरण के समान, कमल के समान चरण, नील गगन, नीला है गगन, चंद्रमुख, चंद्र जैसा मुख, महादेव महान है जो देव, सज्जन सत है जो जन। तो ये कर्मधारय समास यानी कि इस समास में जो पद विशेषण, विशेष और उपमेय उपमान से मिलकर के बनते हैं उसे हम लोग कर्मधारय समास कहते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। जमीन पर पैर न पड़ना मुहावरे का अर्थ है। तो सीधा सा इसका अर्थ है, बचपन में भी हम लोग पढ़े थे, अधिक घमंड करना। और इसी के साथ साथ आगे हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। हरि ग्रंथ पढ़ेगा, इस वाक्य को कर्मवाच्य में लिखिए। कर्तृवाच्य है, इसको कर्मवाच्य में लिखना है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि हरि से ग्रंथ पढ़ाया, हरि से ग्रंथ पढ़ी जाएगी, हरि से ग्रंथ पढ़ा जाएगा या हरि ने ग्रंथ पढ़ा। तो कर्मवाच्य में जब हम लोग करेंगे तो हरि से ग्रंथ पढ़ा जाएगा, कर्ता के साथ से लगा हुआ है।
ठीक, हरि से ग्रंथ पढ़ा जाएगा। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं, थोड़ा सा इसका उदाहरण और उदाहरणों के बारे में हम लोग जान लें। जैसे सचिन ने मैच, सचिन मैच खेलने चेन्नई जाएंगे, इसी को यदि हम लोग कर्मवाच्य में करेंगे तो ये होगा कि सचिन के द्वारा मैच खेलने चेन्नई जाया जाएगा। अब अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। पगड़ी उछालना मुहावरे का अर्थ है, पगड़ी उछालना यानी बेइज्जत करना, सीधा सा। ऑप्शन सी हम लोगों का सही है। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। उससे पहले थोड़ा सा मुहावरों के विषय में आपके शब्द भंडार को हम मजबूत करते चलें। ये इधर जो है मुहावरे हैं और इधर मुहावरों का अर्थ है। चूँकि पढ़ने में अधिक समय लगेगा और ये व्याख्यात्मक क्लास नहीं है, बल्कि ये एक तरीके से सीरीज, ये श्रृंखला चल रही है आपके अभ्यास के लिए, तो हम लोग अपने अभ्यास पर ही जो हमारा मुख्य केंद्र है, हमारा ध्यान वहीं केंद्रित होना चाहिए। ठीक, आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विराम चिन्हों की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? अब यहां पर यहां ध्यान देना है कि विराम चिन्हों की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है। हम सभी एक साथ चिल्ला उठे हम भी चलेंगे, इसमें तो एक भी विराम चिन्ह है या नहीं है, सीधे पूर्ण विराम है। ठीक, दूसरा, सभी एक साथ चिल्ला उठे हम भी चलेंगे, सभी एक साथ चिल्ला उठे, ठीक है, हम भी चलेंगे, सभी एक साथ चिल्ला उठे हम भी चलेंगे। अब देखिए यहाँ जो पहला वाक्य है इसमें दो वाक्य मिले हुए हैं, लेकिन दोनों वाक्य को अलग करने के लिए कोई ऐसा विराम वगैरह नहीं लगा हुआ है, कामा वगैरह नहीं है जिससे कि दोनों वाक्यों को अलग अलग किया जा सके। इस आधार पर यह गलत है। अब यहाँ पर एक कथन है और इस कथन के कोई कह रहा है कि सभी एक साथ चिल्ला उठे, कोई प्रत्यक्षदर्शी है जो बता रहा है कि सभी एक साथ चिल्ला उठे और क्या चिल्लाए, तो उस कथन को ज्यों का त्यों यदि उद्धरण चिन्ह के साथ अवतरण चिन्ह में ज्यों का त्यों उस कथन को रखा जाए तो वो ज्यादा शुद्ध होता है। इस आधार पर हमारा उत्तर बी सही होगा। ठीक, अब अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे कि शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। यहां पर केवल एक शब्द ऐसा है जो शुद्ध है, बाकी तीन शब्द अशुद्ध हैं। तो जैसे अब इसको हम लोग देख लें तो आंसर हमारा ए सही होगा। तो तदोपरांत का क्या होगा, इसका होगा तदुपरांत, और पूजनीय नहीं होता है, यहां क्या होगा, पूजनीय होगा। और कवियित्री की जगह पर क्या होगा, कब इत्री, ये इसका शुद्ध रूप होगा। तो इस आधार पर हम देखते हैं कि हमारा उत्तर सही है, ए अंत्याक्षरी। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। वैधव्य एक भाववाचक संज्ञा है। वैधव्य एक स्थिति है, एक दशा है, एक अवस्था है, यानी कि यह एक भाव है, भाववाचक संज्ञा है। अब बात करता है कि यह किस विशेषण से बना है, वैध से, वैधानिक से, विवाह से या विधवा से। तो सही आंसर इसका सी होगा, यानी विधवा से जो भाववाचक संज्ञा बनी है वह क्या है? वैधव्य है। कुछ विशेषण से भाववाचक संज्ञाओं को और हम लोग देख लें, उदाहरण को देख लें, जैसे अच्छा से अच्छाई, सुंदर से सुंदरता, सौंदर्य, शीतल से शीतलता, ऐसे ही कातर से कातरता या तीखा से तीखापन, तीक्ष्ण से तीक्ष्णता, लाल से लाली, भिन्न से भिन्नता, शांत से शांति, दुष्ट से दुष्टता, संपन्न से संपन्नता, ये विशेषण से भाववाचक संज्ञाएं हैं जो हमारे पास होनी चाहिए, शब्द भंडार के रूप में हमें याद होने चाहिए। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। समिति शब्द हिंदी व्याकरण के अनुसार संज्ञा के भेद भेदों की किस श्रेणी में आता है? तो समिति से किसका बोध हो रहा है? समिति से निश्चित रूप से, अतः हमारा उत्तर क्या होगा? समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा के बारे में आप जानने की उत्कंठा आपके अंदर है, जिज्ञासा है, तो समूहवाचक संज्ञाओं के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं कि जिन संज्ञा शब्दों से किसी भी व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे भीड़, मेला, सभा, कक्षा, परिवार, पुस्तकालय, झुंड, गिरोह, सेना, दल, गुच्छा, दल, टुकड़ी आदि, ये क्या है? ये किसके उदाहरण हैं? समूहवाचक के। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 345, मैंने मेरे को सुधार लिया है, इस वाक्य में किस प्रकार की शुद्धि है? मैंने मेरे को, ये ये इस तरीके के वाक्य अब काफी प्रचलित हैं, अब बोलचाल की भाषा में काफी प्रचलित हैं, तो हमें यह जानना चाहिए कि यह अशुद्धि किस प्रकार की है। यह कारक की अशुद्धि है, लिंग की है, या सर्वनाम की है, या वचन की। निश्चित रूप से यहाँ मेरे को जो शब्द है ये सर्वनाम से जुड़ा हुआ है, अतः यहाँ हम लोग कह सकते हैं कि यह सर्वनाम से, यह सर्वनाम की अशुद्धि है, तो यहाँ शुद्ध रूप क्या होगा? मैंने अपने को सुधार लिया। मेरे को की जगह क्या होगा? यहाँ अपने होगा, मैंने अपने को सुधार लिया। तो अब इस आधार पर हम देखते हैं कि ऑप्शन बी हमारा सही है। इसके साथ साथ सर्वनाम संबंधी कुछ अन्य अशुद्धियां हैं जिसके बारे में हम लोग जान लें। जैसे किसी और लड़के को बुलाओ, किसी और लड़के को बुलाओ की जगह शुद्ध रूप क्या होना चाहिए हमारा? किसी दूसरे लड़के को बुलाओ। जो खोवेगा वो, जो सोवेगा वह खोवेगा, तो जो के साथ सो होना चाहिए वह नहीं होना चाहिए। तेरे को अब जाना चाहिए, तेरे को की जगह पे यदि तुझे लिखा जाता तो ये ज़्यादा शुद्ध होता है, बल्कि ये शुद्ध होता है, ये अशुद्ध है। लेकिन अब बोलचाल की भाषा में इन इस तरीके से हिंदी का प्रयोग होने लगा है जो दुर्भाग्यपूर्ण है। इसको शुद्ध रूप में हमें इसका प्रयोग करना चाहिए। आगे हम लोग बढ़ते हैं। यह मेरी पतंग है, रेखांकित का भेद बताइए। रेखांकित शब्द क्या है? यह अब निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक, निजवाचक या प्रश्नवाचक। प्रश्नवाचक तो हो नहीं सकता, तो अब बचता है तीन। अब तीन में तीनों की परिभाषा के बारे में हमें जानना चाहिए, सर्वनाम के भेद के बारे में। तो यहाँ चूंकि चार दिए हुए हैं, चारों को हम लोग जान लें। तो दूर अथवा समीप की वस्तुओं का निश्चय पूर्वक बोध कराने वाले जो सर्वनाम होते हैं, जो स, उसे हम लोग उस सर्वनाम शब्द को निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह मेरी पतंग है, अर्थात ऑप्शन ए सही है। निश्चयवाचक क्या है कि वह सर्वनाम जो किसी निश्चित वस्तु अथवा व्यक्ति का बोध नहीं कराते वह अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। निजवाचक सर्वनाम जो सर्वनाम कर वाक्य के कर्ता के साथ साथ अपनापन बतलाते हैं उन्हें हम लोग निजवाचक निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे स्वयं, खुद, निज, आप, अपने आप। इसी के साथ साथ प्रश्नवाचक सर्वनाम, जिस सर्वनामों में किसी संज्ञा के विषय में प्रश्न का बोध हो उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कौन, कहाँ, कैसे, किसने। उदाहरण देख लें, पंखा किसने चलाया, पंखा किसने चलाया, तो यह प्रश्नवाचक सर्वनाम हो जाएगा। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नीचे दिए तत्सम और तद्भव शब्द युग में कौन सा युग्म त्रुटि पूर्ण है? ठीक है, बचन का बैन सही है, कपाट का, अब यहाँ कपाट का अर्थ देसी भाषा में समझाया तो दरवाजे से है। दरवाजा हालांकि देशज शब्द नहीं है, हमने देसी भाषा कहा है। कुछ मित्र हमारे तुरंत ये कहना शुरू कर दें, सर दरवाजा तो देशज शब्द ही नहीं है। तो इसको समझने की जरूरत है कि हमने आपके समझने के लिए दरवाजा का इस्तेमाल किया। अब यही मैं प्रश्न आपसे कर दूं कि दरवाजा किस भाषा का शब्द है जो हिंदी में प्रयुक्त होता है, इसका जवाब आप हमें दीजिए। ठीक, बाकी पुराण का पुराना, गंभीर का गहरा, यहाँ यह ठीक है, लेकिन कपाट का यदि हम लोग देसी भाषा में या ठेठ भाषा में दरवाजा से अर्थ समझते हैं तो इसका जो है तद्भव क्या होता है, किवाड़ होता है। और कपड़ा का जो तत्सम होता है वह करपट होता है। ठीक, तो यहां हमारा उत्तर बी सही होगा, लेकिन मुझे लगता है कि आपको कुछ तद्भव और तत्सम शब्द देने चाहिए। तो यहां पर कुछ ये शब्द समूह हैं जिसे आप नोट कर सकते हैं। साहू का साधु, सास का ससुर, सावन का श्रावण, साथ का साथ, ऐसे ही सातवां, सप्तम, सा, साढ़े का सार्ध, साड़ी का साटी, साझा का सास। ठीक, आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लाश किस भाषा का शब्द है? लाश जो है किस भाषा का शब्द है? ऑप्शन हम लोग देख रहे हैं। लाश एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग भी हम लोग दैनिक दिनचर्या में कई बार सुनते भी हैं, देखते भी हैं, पढ़ते भी हैं और प्रयोग भी करते हैं। ठीक है, तो लाश जो है इसका ऑप्शन डी सही होगा और लाश तुर्की भाषा का शब्द है, तो केवल तुर्की भाषा के लाश शब्द से ही आपका काम चलने वाला नहीं है, तो कुछ अन्य शब्दों को भी आप अपने साथ अपने पास रखें, जैसे तोप, तलाश, बेगम, बहादुर, मुगल, लफंगा, लाश, आगा, कालीन, काबू, कैंची, कुल, कुली, जाजिम, तमगा, आका, उज्बक, उर्दू, सौगात, ये तुर्की भाषा के शब्द हैं। आगे हम लोग बढ़ेंगे। शब्द रचना में किसका योगदान नहीं होता? तो देखिए, शब्द रचना जो होती है वो प्रत्यय से भी शब्द बनाए जाते हैं, धातु से भी बनाए जाते हैं, उपसर्ग से भी बनाए जाते हैं, लेकिन जो पद है, वाक्य में जब शब्दों को हम रखते हैं तो पद क्रम का ध्यान रखते हैं। तो हमारा उत्तर क्या होना चाहिए? उत्तर बी होना चाहिए, अर्थात शब्द रचना में पद का कोई अर्थ नहीं होता। तो शब्द कैसे बनते हैं इसको आसा आराम से समझें कि ध्वनियों के मेल से बने सार्थक वर्ण समुदाय को हम लोग शब्द कहते हैं, और ये वर्ण समुदाय के साथ साथ प्रत्यय, धातु, उपसर्ग से भी शब्द रचना की जाती है। आगे हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या 350, प्रतिष्ठा शब्द में उपसर्ग है। प्रतिष्ठा शब्द में कौन सा उपसर्ग होगा? निश्चित रूप से ऑप्शन हमारे सामने है, हम देख रहे हैं, तो ये ऑप्शन सी हमारा सही है, प्रति। प्रतिष्ठा शब्द में जो उपसर्ग है वो प्रति उपसर्ग लगा हुआ है। और उपसर्ग किसको कहते हैं, परिभाषा देख ले कि उपसर्ग उस शब्दांश से अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के आदि में जुड़ करके उसके अर्थ में विशेषता या परिवर्तन उत्पन्न कराते हैं, उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। और प्रतिष्ठा शब्द में चूंकि प्रति उपसर्ग है और इसलिए प्रति उपसर्ग से बनने वाले कुछ अन्य शब्द भी देख लिए जाएं, जैसे प्रतिकूल, प्रतिष्ठित, प्रतिक्षण, प्र-, प्रत्यक्ष या प्रत्येक, इसी तरीके के अन्य शब्द और भी शब्द हैं। यहाँ कुछ शब्दों को हम लोग समझ रहे हैं, समझने के लिए इतने उदाहरण पर्याप्त है। इस तरह से हम लोगों की यह कक्षा समाप्त होती है। फिर हम लोग मिलेंगे अगली कक्षा में, तब तक के लिए नमस्कार, आभार आपका, धन्यवाद।